वातावरण बदल रहा है और बदलते हुए वातावरण में जितने भी नागरिकों के मन के भीतर आवेश हैं, जो किसी न किसी कमी को देखते हुए शिकायत रूप में उठ रहे हैं, उनका एक बहुत सुंदर स्वरूप तो नहीं, लेकिन निश्चित रूप से ऐसा स्वरूप जिसे नहीं होना चाहिए, गत दिनों में समाचारों में दिखा है। किसी मंत्री पर या किसी राजनीतिक नेता पर जूते उछाल देने से इसमें दो राय नहीं है कि जीव अपनी प्रतिक्रिया की अभिव्यक्ति करता है। You protest, no doubt, but this is not the proper way to protest, क्योंकि हमारे देश को जूते फेंकने से ज्यादा आवश्यकता है कि हम परिवर्तन करने के लिए, to bring a change happen, change happen, हम एक कदम आगे बढ़ाएं और जहां चुनावी प्रक्रिया समाप्त होती हो उसके बाद भी जनप्रतिनिधि की टोह लेते रहें। We have to follow through and keep pursuing the interest of the common with our elected representatives even after elections. मैंने जैसा पहले भी कई बार कहा है, हम कई कारणों से समुदाय बनाते हैं, ग्रुप्स बनाते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप बनाते हैं, तो फिर हम इस प्रजातंत्र की व्यवस्था को, the democracy in our country, इसे पुष्ट करने के लिए, टू स्ट्रेंथन it, हम क्यों नहीं ऐसे समूह रचते जो चुनावी प्रक्रिया के बाद भी चुने हुए प्रतिनिधियों के साथ मिलकर काम करने के लिए आगे आए। ये सोच करके ही अपने आप को रोक देना कि हमारी सुनेंगे कि नहीं, ये सोचकर ही एक कदम पीछे उठा लेना कि ये हमारा सहयोग क्यों लेंगे, इससे हमारे दायित्व की पूर्ति होने वाली नहीं है। मैंने बहुत से अपने उद्बोधन पहले भी दिए। मेरे उद्बोधन के फलस्वरूप एक शिक्षक महोदय ने मुझे ये तक पत्र लिख करके कह डाला कि 18 साल के बच्चे से आप आशा करते हो वो कि इतनी बड़ी नेगेटिविटी से ओतप्रोत राजनीति को वो प्रभावित कर पाएगा। तो मैंने उनसे एक प्रश्न पूछा कि आप शिक्षक हैं और कोई चारा भी तो नहीं। वो संस्कृति जो 18 साल की उम्र में, वो संतति जिसे टेक्नोलॉजी पूरी तरह ज्ञात है, मुझसे कहीं बेहतर ज्ञात है, उसे हमें democracy को चलाने की भी तो टेक्निक सिखानी है। 18 साल में अगर हमने उसको अधिकार दे दिया तो साथ-साथ अधिकार देने के उसे ड्राइवर एजुकेशन भी तो देनी है। गाड़ी खरीदने से बात खत्म नहीं होती है, गाड़ी चलाने लायक भी तो उसको बनाना है ना।
And to drive the vehicle of democracy, the driver's education has to begin. Corona साहब नहीं, हम इसको ड्राइविंग का लाइसेंस तो 18 साल में दे देंगे, लेकिन अभी ये बहुत छोटा है, इसको ड्राइविंग की एजुकेशन अभी हम नहीं देंगे। नहीं दोगे तो क्या होगा कि धीरे धीरे भड़ास इसी प्रकार जनप्रतिनिधियों के सामने जूते उछाल उछाल करके दी जाएगी। भारत विश्व को ऐसा स्वरूप नहीं दिखाना चाहता। We don't want our children, the young energy, to be channelized into such mode where creativity does not happen. Ask yourself, जूता उछाल देने से प्रोटेस्ट हो गया, लेकिन वो ऊर्जा जो सार्थक योगदान में टू क्रिएट समथिंग कंस्ट्रक्टिव जिसका प्रयोग हो सकता था, वो नहीं हुई। दूसरा भी उससे प्रेरणा पाकर के फिर किसी तीसरे के सामने जूता फेंकेगा। बस इतना होगा कि पहले चाय के प्यालों पर भड़ास निकला करती थी, अब जूतों पर निकला करेगी। और जिन्हें नहीं बदलना, जिन्हें नहीं बदलना, वो मान्यवर आपकी भड़ास से भी नहीं बदलते थे और जूतों से भी नहीं बदलेंगे। इसलिए बहुत आवश्यक है, this is a question before every mind who knows how to think properly, जो ठीक रूप से सोचना जानता है कि नई संतति को, नई ऊर्जा को, हर उस मानस को जो व्यथित है, who is aggrieved and pained because of the situation in a country, कि जिस प्रकार की हमारे यहाँ गवर्नेंस है, उसे चाहिए कि जूते उछालने वाली बातों को अधिक बल ना देते हुए रचनात्मक योगदान के लिए अपने छोटे-छोटे संगठन बनाकर जनप्रतिनिधि के साथ काम करें। चुनाव पूरे हो जाएँगे, मत डालने आप जाओगे, लेकिन मत डालने की प्रक्रिया के बाद उस समूह को जीवित करिए जो थोड़े-थोड़े लोगों के ग्रुप फॉर्म करके उस जनप्रतिनिधि के पास पहुँचे। वो आपको ज्यादा देर तक इग्नोर नहीं कर पाएगा, टाल नहीं सकेगा आपको, क्योंकि अगर आप ठान चुके हैं तो उसे आपकी बात सुननी पड़ेगी, आपके साथ अपने सपनों को साझा करना पड़ेगा। क्यों? Because you are a shareholder in this entire democracy. और शेयर होल्डर के पास अधिकार होता है कि वो प्रश्न भी पूछ सकता है और योगदान भी देगा। इसलिए इस बार, इस बार ये बात जूते फेंकने तक सीमित ना रह जाए, ये संस्कृति भारत में ना आए रचनात्मक योगदान की। क्योंकि अगर मात्र विरोध जताने के प्रति हम लोग चले गए तो विरोध जताना भी एक संस्कृति बन जाएगा। पहले कभी धरने हुआ करते थे, मार्च हुआ करते थे, अब जूते ना, इससे परिवर्तन नहीं होगा। इकट्ठे होना है, जनप्रतिनिधि के पास जाना है, प्रश्न भी उपस्थित करने हैं और योगदान भी देना है, साथ रहना है, साथ चलना है, उचित करने के लिए विवश करना है।
ये ध्यान रहे। जूते उछालना ना कोई अच्छी संस्कृति का प्रतीक है और ना समाधान है। You must now take it very seriously.